नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं ख़बर दोपहर में हूँ आपके साथ प्रीति। आइए शुरुआत करते हैं इस वक्त की सुर्खियों के साथ। शीर्ष सार्वजनिक कंपनियों के प्रदर्शन में सुधार और मानव संसाधन प्रबंधन समेत कई मुद्दों पर सीपीएससी की अहम बैठक आज। 2022 के न्यू इंडिया के लक्ष्यों को हासिल करने पर होगा जोर। शाम साढ़े चार बजे प्रधानमंत्री करेंगे संबोधित। दलितों के मुद्दे पर केंद्र को घेरने में जुटी कांग्रेस। राजघाट पर राहुल गांधी की अगुवाई में कांग्रेस का उपवास। बीजेपी ने विपक्षी पार्टियों पर लगाया एससी एसटी मुद्दे पर सियासी फायदे की कोशिश का आरोप। 12 अप्रैल को बीजेपी का देशव्यापी प्रदर्शन का कार्यक्रम। कावेरी मामले में सुप्रीम कोर्ट में केंद्र सरकार की ओर से दायर स्पष्टीकरण याचिका पर सुनवाई आज। तमिलनाडु की ओर से दायर अवमानना याचिका पर भी होगी सुनवाई। तमिलनाडु में डीएमके का प्रदर्शन जारी। पाकिस्तान सरकार के खिलाफ पेशावर में पश्तूनों की बड़ी रैली, एक लाख से ज्यादा प्रदर्शनकारी शामिल। सरकार पर मानवाधिकारों के उल्लंघन का आरोप। संघ प्रशासित कबायली इलाकों में स्कूल, कॉलेज और अस्पताल खोलने के अलावा कर्फ्यू खत्म करने की मांग। और राष्ट्रमंडल खेलों में भारत की जीत का सिलसिला जारी। आठ गोल्ड के साथ तीसरे पायदान पर भारत। महिलाओं के बाद अब पुरुष खिलाड़ियों का भी शानदार प्रदर्शन। 10 मीटर एयर पिस्टल मुकाबले में जीतू राय ने स्वर्ण पदक पर साधा निशाना। भारोत्तोलन में प्रदीप सिंह ने जीता रजत। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज विज्ञान भवन में सीपीएससी सम्मेलन को संबोधित करेंगे। सम्मेलन में होने वाली चर्चा न्यू इंडिया 2022 के लक्ष्य को हासिल करने के लिए कामों की रूपरेखा तैयार करने का मार्ग प्रशस्त करेगी। सम्मेलन में मंत्रालयों और केंद्रीय सार्वजनिक उपक्रमों के वरिष्ठ अधिकारी भी हिस्सा लेंगे। सम्मेलन में सीपीएससी के बेहतरीन क्रियाकलापों के बारे में जानकारियाँ दी जाएँगी। दोपहर के वक्त प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सामने कंपनी संचालन, मानव संसाधन प्रबंधन, वित्तीय पुनर्अभियांत्रिकी और नवाचार जैसे विषयों पर प्रस्तुति पेश की जाएगी, जिसके बाद वो सम्मेलन को संबोधित करेंगे। प्रधानमंत्री शीर्ष सार्वजनिक कंपनियों के प्रमुखों के साथ बैठक की अध्यक्षता करेंगे और न्यू इंडिया के सपने को साकार करने में सीपीएससी की भूमिका और क्रियाकलापों की रणनीति तैयार करेंगे।
मुद्रा योजना से गरीबों, खासकर अनुसूचित जातियों, जनजातियों और अन्य पिछड़ा वर्ग समुदाय के युवाओं और महिलाओं को बड़ी मदद मिल रही है और वो आत्मनिर्भर बन रहे हैं। योजना के सफलतापूर्वक तीन साल पूरे होने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करके इसकी कामयाबी पर खुशी जताई। नरेंद्र मोदी ने अपने ट्वीट संदेशों में कहा कि सूक्ष्म, लघु और मझोले उद्योग देश में बदलाव के लिए बहुत अहम है। उन्होंने कहा कि सरकार आर्थिक विकास को और तेज करने के लिए कई कदम उठा रही है और सुधार कर रही है। संसद के बजट सत्र के दूसरे हिस्से में गतिरोध और दलितों के मुद्दे को लेकर सत्ता पक्ष और विपक्ष आमने सामने हैं। इन्हीं मुद्दों को लेकर आज राजघाट में पार्टी अध्यक्ष राहुल गांधी की अगुवाई में कांग्रेस पार्टी प्रदर्शन कर रही है। राहुल गांधी बापू की समाधि पर एक दिन के उपवास पर हैं। कांग्रेस कार्यकर्ता भी एक दिन का उपवास कर रहे हैं। साथ ही सभी राज्यों और जिला मुख्यालयों पर प्रदर्शन कर रहे हैं। इधर बीजेपी भी विपक्ष पर संसद न चलने देने का आरोप लगाते हुए 12 अप्रैल को अपने सांसदों द्वारा उपवास की घोषणा कर चुकी है।
This is not only in Rajghat, throughout the country, Congress has taken up a massive agitation in the form of this uh, mass satyagraha. This is an upavas for the whole day, a day-long upavas. This is sympathizing with the, the grievances of the Dalit community of the country. Today, Dalits are isolated, Dalits are being victimized, Dalits are brutally suppressed by the BJP governments, uh, whether it is in state or in the center.
BJP ने विपक्षी पार्टियों पर एससी एसटी मुद्दे का सियासी फायदा लेने की कोशिश का आरोप लगाया है। बीजेपी का कहना है कि कांग्रेस और बीएसपी बाबा साहेब अंबेडकर के नाम पर राजनीति कर रही है। वहीं कांग्रेस और बीएसपी ने बीजेपी पर दलित विरोधी होने का आरोप लगाया है।
एससी एसटी एक्ट के मुद्दे पर राजनीति गर्माती जा रही है। बीजेपी का आरोप है कि विरोधी पार्टियाँ दलितों के मुद्दे पर राजनीतिक फायदा उठाने की कोशिश कर रही हैं। उसका कहना है कि कांग्रेस समेत दूसरी पार्टियाँ अपने फायदे के लिए बाबा साहब अंबेडकर के नाम का इस्तेमाल कर रही हैं।
और आज जो लोग अंबेडकर के नाम पर पॉलिटिक्स कर रहे हैं, हमारा स्पष्ट आरोप है कांग्रेस, सपा और बसपा योजनाबद्ध तरीके से हिंसा का समर्थन करके माहौल को कलुषित करने की कोशिश कर रही है और यह शुद्ध राजनीतिक स्वार्थ के लिए किया जा रहा है।
उनकी दुर्गति होने वाली है विरोध पक्ष की, तो ये इनके इन प्रकार अपने पाँव के नीचे की जमीन जो खसक रही है उसको बनाए रखने के लिए, बचाए रखने के लिए इस प्रकार का वातावरण बनाने की कोशिश की जा रही है।
वहीं कर्नाटक दौरे पर गए कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने कहा है कि केंद्र सरकार दलितों को नजरअंदाज कर रही है।
What is happening to Dalits across the country uh, is disgusting. It's a, it's horrible.
And our Prime Minister has nothing to say. You destroy Dalits, you allow them to be killed, murdered, and then you say, uh, you know, I'm uh, doing namaste in front of Ambedkar ji's statue. Doesn't, it shows the mindset.
उधर बीएसपी अध्यक्ष मायावती ने बीजेपी पर दलितों को परेशान करने का आरोप लगाया है।
बीजेपी की केंद्र व राज्य सरकारें इस हद तक दहल गई हैं कि उन्हें ये लगने लगा है कि अब सत्ता उनके हाथ से जाने वाली है और इसलिए बीजेपी के केंद्र व राज्य सरकारों ने पुलिस व सरकारी आतंक का तांडव अब इन वर्गों के प्रति हर तरफ शुरू कर दिया है।
एससी एसटी पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के विरोध में 2 अप्रैल को भारत बंद किया गया था, जिसके बाद कई जगह हिंसा हुई थी। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Andhra Pradesh को विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग को लेकर टीडीपी सांसदों और नेताओं का दिल्ली में प्रदर्शन जारी है। आज टीडीपी नेताओं ने राजघाट जाकर महात्मा गांधी की समाधि में शपथ ली। टीडीपी नेताओं ने कहा कि अपनी मांगों के समर्थन में उनका शांतिपूर्ण आंदोलन जारी रहेगा। रविवार को टीडीपी सांसदों ने पीएम आवास के बाहर धरना देने की कोशिश की थी। इसके चलते उन्हें हिरासत में ले लिया गया था। आंध्र प्रदेश के लिए विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग कर रहे टीडीपी ने पिछले दिनों एनडीए के साथ गठबंधन भी तोड़ दिया था।
Before the independence, Gandhiji has led a very peaceful uh, uh, movement uh, for achieving independence from the British. And today we are fighting with the central government to achieve our uh, special category status and all the assurances that the central government has given. So we want the blessings of uh, Gandhiji. We want to take his path. We want to take a peaceful and democratic movement forward, and we want to put pressure on the central government.
वहीं आंध्र प्रदेश को विशेष राज्य का दर्जे के मांग को लेकर वाईएसआर कांग्रेस के सांसदों का दिल्ली में आमरण अनशन जारी है। तबीयत बिगड़ने के कारण पाँच में से तीन सांसदों को अस्पताल में भर्ती कराया गया। इनमें why we Subba Reddy, M Raj Mohan Reddy और वारा प्रसाद राव वेलागपल्ली शामिल हैं। आंध्र प्रदेश को विशेष राज्य का दर्जे की मांग को लेकर वाईएसआर कांग्रेस के पाँच सांसदों ने लोकसभा से इस्तीफा दे दिया है। बीजेपी ने कर्नाटक विधानसभा चुनाव के लिए उम्मीदवारों की पहली सूची जारी कर दी है। बीजेपी की पहली सूची में बहत्तर उम्मीदवारों में पार्टी के मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार बी एस येदियुरप्पा का नाम भी शामिल है। उन्हें शिकारीपुरा से टिकट दिया गया है। वरिष्ठ नेता जगदीश शेट्टार हुबली धारवाड़ सेंट्रल और के एस ईश्वरप्पा शिमोगा सीट से मैदान में उतारे गए हैं। दिल्ली में पार्टी मुख्यालय पर केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक के बाद उम्मीदवारों की सूची जारी की गई है। पार्टी अध्यक्ष अमित शाह के नेतृत्व में हुई बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृहमंत्री राजनाथ सिंह, विदेश मंत्री सुषमा स्वराज, कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा के साथ पार्टी के कई और नेता भी शामिल थे। बीजेपी ने अपने लोकसभा सांसद बी श्रीरामलू को भी चुनाव में उतारा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने 140 नामों पर चर्चा की। वरिष्ठ नेता जेपी नड्डा ने यह सूची जारी की है। 225 सीटों के लिए राज्य में 12 मई को मतदान है।
कर्नाटक में छह बार के विधायक और अन्य पिछड़ा वर्ग के नेता मलिकैया गुत्तेदार बीजेपी में शामिल हो गए हैं। कर्नाटक में बीजेपी के मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार बीएस येदियुरप्पा और केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर की मौजूदगी में उन्हें पार्टी में शामिल किया गया। इस मौके पर पार्टी के कई और नेता भी मौजूद थे।
Bharatiya Janata Party has is today releasing 72 seats for the ensuing Vidhan Sabha elections. In this, the prominent uh, who have been cleared today is uh, Mr. B.S. Yediyurappa, the Member Parliament at present and also the ex-Chief Minister of uh, Karnataka. Shri Jagdish Shettar, Shettar, he happens to be the ex-Chief Minister of Karnataka. I'll get back. And Sri Ram Ramulu, the Member Parliament, he is also contesting. And Sri K.S. Eshwarappa, who is an MLC, he is also contesting and he's the uh, ex-Deputy Chief Minister. The same way, Mr. R. Ashok, who is the ex-Deputy Chief Minister, uh, is, is also fighting.
Supreme court ने पश्चिम बंगाल में होने वाले पंचायत चुनाव में दखल से इनकार किया है। बीजेपी की याचिका खारिज करते हुए कोर्ट ने उम्मीदवारों को इस बारे में राज्य चुनाव आयोग के पास जाने को कहा है। बीजेपी ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगाई थी कि पार्टी उम्मीदवारों को पंचायत चुनाव में नामांकन पत्र दाखिल करने नहीं दिया जा रहा है, इसलिए नामांकन दाखिल करने की तारीख बढ़ाई और ऑनलाइन नामांकन की इजाजत दी जाए। पश्चिम बंगाल में एक, तीन और पाँच मई को पंचायत चुनाव होने हैं और इसके लिए नामांकन जमा करने की आज आखिरी तारीख है। कावेरी मामले में सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से तीन मई तक कावेरी प्रबंधन स्कीम के लिए मसौदा पेश करने को कहा है। साथ ही तमिलनाडु और कर्नाटक को कावेरी मामले में कोर्ट की ओर से स्कीम को अंतिम रूप देने तक राज्य में शांति बनाए रखने को कहा है। आज सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार की ओर से दायर स्पष्टीकरण याचिका और तमिलनाडु की ओर से अवमानना याचिका पर सुनवाई की। केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट की ओर से कावेरी प्रबंधन बोर्ड के गठन को लेकर दिए गए 16 फरवरी के फैसले पर स्पष्टीकरण याचिका लगाई थी। केंद्र सरकार का कहना है कि इसे लेकर संबंधित राज्यों का नजरिया अलग अलग है। सुप्रीम कोर्ट ने 16 फरवरी को अपने फैसले में छह हफ्ते में केंद्र से कावेरी बोर्ड प्रबंधन बोर्ड बनाने को कहा था। कावेरी मैनेजमेंट बोर्ड की गठन की मांग को लेकर डीएमके का विरोध प्रदर्शन जारी है। डीएमके के कार्यकारी अध्यक्ष एम के स्टालिन के नेतृत्व में निकाली जा रही कावेरी बचाओ यात्रा आज तमिलनाडु के तंजावुर इलाके में पहुँची। डीएमके कावेरी प्रबंधन बोर्ड के गठन की मांग को लेकर तमिलनाडु के अलग अलग इलाकों का दौरा करके केंद्र सरकार पर दबाव बनाने की अपील कर रहे हैं। स्टालिन ने केंद्र सरकार पर जानबूझकर कावेरी प्रबंधन बोर्ड का गठन नहीं करने का आरोप लगाया है।
Rights of the Tamils should be kept up at any cost because the tribunal has awarded, the Supreme Court has already said, once again the Supreme Court has to reiterate its own stand.
देश में लोकसभा और विधानसभा चुनाव साथ कराने के बारे में सहमति के लिए अभी और चर्चा की जरूरत है। ये बात औद्योगिक संघ सीआईआई के वार्षिक सत्र में तमाम राजनीतिक दलों के नेताओं के बीच चर्चा में सामने आई। दिल्ली में जारी इस सम्मेलन में हालाँकि इस बात पर सभी सहमत दिखे कि हर तीन या छह महीने में चुनाव से देश के विकास पर असर पड़ता है, जिससे निपटने का रास्ता खोजना जरूरी है।
साइमल्टेनियस इलेक्शन यानी लोकसभा और विधानसभाओं के चुनाव साथ कराने का मुद्दा लंबे समय से देश में चर्चा में है। इसी विषय पर सीआईआई ने भी रविवार को एक परिचर्चा का आयोजन किया। बीजेपी सांसद मीनाक्षी लेखी ने कहा कि एक देश एक चुनाव का वक्त आ गया है, क्योंकि साल भर चलने वाले चुनाव से समय और पैसा तो बर्बाद होता ही है, साथ ही आदर्श आचार संहिता के बार बार लगने से विकास के कामों पर भी असर पड़ता है।
Was the money spent only recently for Gujarat election? And if you uh, wrap it up all, the, the cost of one vote in 1952 and post uh, that period was 60
जबकि सांसद बैजयंत पांडा ने कहा कि एक देश दो चुनाव से भी इसकी शुरुआत हो सकती है।
The US, for instance, has a two-cycle election.
Was the money spent only recently for Gujarat election? And if you uh, wrap it up all, the, the cost of one vote in 1952 and post uh, that period was 60 paisa. Today it is 12 rupees, and I'm sure it's going to increase uh, in near future. So before run up to 19, we need to take control of all these things.
Countries have some kind of a cycle. The US, for instance, has a two-cycle election. And that's what I have compared my proposals to and suggested how our Westminster model can have a two-cycle elections.
Comes to funding, electoral funding, when it comes to reducing,
इसके विपरीत कांग्रेस सांसद गौरव गोगोई के साथ सीपीआई सांसद डी राजा ने एक साथ चुनाव के विचार को गैर जरूरी और फिजूल बताया।
so when it comes to funding, electoral funding, when it comes to reducing, when it comes to funding, electoral funding, when it comes to crimi- reducing criminality in politics, reducing expenditure in politics, reducing violence in our elections, why is simultaneous elections getting this priority?
कांग्रेस का कहना है कि इससे एक दल विशेष को ही फायदा होगा।
The simultaneous elections, the whole idea of simultaneous elections is not feasible. It is impractical in India.
दरअसल चुनाव आयोग से लेकर संसदीय स्थायी समिति, नीति आयोग भी देश में एक साथ चुनाव कराने की वकालत कर चुके हैं, लेकिन इसके लिए या तो आम सहमति से कुछ विधानसभाओं का कार्यकाल घटाना या बढ़ाना पड़ेगा या फिर व्यापक बदलाव के लिए संविधान में दो तिहाई बहुमत से संशोधन की जरूरत पड़ेगी। इससे पहले उन्नीस सौ इक्यावन बावन, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ बासठ और उन्नीस सौ सड़सठ तक लोकसभा और विधानसभा के चुनाव साथ-साथ होते थे, लेकिन उन्नीस सौ सड़सठ में राजनीतिक उथल-पुथल के बाद परिस्थितियाँ बदल गई और फिर चुनाव अलग-अलग होने लगे। पंचानन मिश्रा, Rajya Sabha TV.
केंद्रीय मुख्य सतर्कता आयुक्त केवी चौधरी ने कहा है कि भ्रष्टाचार से निपटने के लिए सरकारी या निजी संस्थानों में विसल ब्लोअर व्यवस्था को मजबूत करने की जरूरत है। दिल्ली में कल सीआईआई के वार्षिक सम्मेलन में उन्होंने कहा कि शैक्षिक प्रमाण पत्रों से लेकर कागजातों की जांच के लिए केंद्रीकृत डिजिटल डाटाबेस बनना चाहिए। सीवीसी ने कहा कि आधार लिंक होने के बाद अधिकारियों के भ्रष्टाचार से लेकर पैसे के लेन देन में भ्रष्टाचार को रोकने में भी मदद मिल रही है। उन्होंने आधार के डाटा दुरुपयोग की आशंकाओं को खारिज किया।
केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के वी चौधरी ने कहा कि सरकारी हो या निजी, सभी तरह के संस्थानों में अगर भ्रष्टाचार पर लगाम लगानी है तो whistle blower यानी कि भ्रष्टाचार को उजागर करने वाली व्यवस्था की स्थापना करना जरूरी है।
The competitors, they allege that these certificates are not genuine. Now the question is, the NIT does not provide for a condition as to whether it should be verified, and if it is to be verified, who is the agency who is to say that?
रविवार को CII के कार्यक्रम में बेहतर प्रशासन और भ्रष्टाचार पर रोक पर चर्चा के दौरान उन्होंने ये बात कही।
And it is very important to develop a whistleblower mechanism, a secure whistleblower mechanism through which any stakeholder, whether stakeholder in the larger sense, whether he is connected with the organization or not, may report any instance of which has happened or which is likely to happen, which can cause potentially harm to the organization. What constitutes an act of lacking in integrity or what constitutes a corruption?
CVC Chaudhary ने कहा कि आधार लिंक करने के बारे में व्यापारियों और बिजनेस घरानों को परेशान होने की जरूरत नहीं है।
As I said, bribery everybody understands.
उन्होंने इन आशंकाओं को भी खारिज किया कि आधार का Data leak हो सकता है और उससे किसी व्यक्ति की निजी जानकारियों का दुरुपयोग हो सकता है।
There are other than bribery, many other instances. What are these and how do they affect people? Second,
उन्होंने बताया कि आधार की मदद से इनकम टैक्स या दूसरी एजेंसियों के पास मौजूद डाटा का बेहतर रखरखाव में सहूलियत मिलती है।
I mean, involve people so that, you know, they start. I, as an investigating officer, want to get all this data. Then I was required to go and first get from you those 10 passwords or 10 identification numbers, passport number, PAN number, GST number, TAN number, TIN number, whatever it is. And then approach these 10 agencies and then get the data. Even now, I will have to still approach these 10 people. But I don't have to get these 10 identification numbers because Aadhaar is going to link these 10 identification numbers. Thank so it becomes easier for the investigating agency to access this data. It is not going to get any new data, mind you. Depending upon a regulatory mechanism to deal with these things.
केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के वी चौधरी ने भ्रष्टाचार और धोखाधड़ी रोकने और कागजातों की सत्यता जांचने के लिए केंद्रीकृत digital database बनाए जाने की जरूरत बताई।
Like what I was saying again and again, I, I remember again uh, my own personal instance.
उन्होंने कहा कि लोन लेने से लेकर नौकरी या टेंडर की जांच के लिए सरकारी या निजी कंपनियों में कागजातों की जांच की प्रक्रिया अभी लचर और लापरवाही से भरी है।
In my younger days when we were appearing for the pre-university examination, we were supposed to sit in a hall like this, huge hall. You write your exam and when the bell rings, your uh, answer sheet and put a small piece of stone used to be there.
इसके लिए उन्होंने निर्धारित नियमों की सख्ती से पालन पर भी जोर दिया, जिससे भ्रष्टाचार रोकने में बड़ी मदद मिल सकती है।
You leave it there and walk out. Then the examiner will collect.
पंचानंद मिश्रा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, Rajya Sabha TV.
उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने महिला सशक्तिकरण को मजबूत करने पर जोर दिया है। दिल्ली में सीआईआई की ओर से आयोजित कार्यक्रम में कल उन्होंने कहा कि देश के विकास में महिलाओं के विजन और भागीदारी को शामिल किया जाना चाहिए। उपराष्ट्रपति ने महिलाओं के खिलाफ हिंसा पर चिंता जताई। इस मौके पर उन्होंने उन महिलाओं को भी सम्मानित किया जिन्होंने अलग अलग क्षेत्रों में सराहनीय काम किया है।
दिल्ली में रविवार को सीआईआई के कार्यक्रम में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने महिला सशक्तिकरण पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि देश के विकास और आर्थिक खुशहाली के लिए आधी आबादी की भागीदारी जरूरी है।
While empowering them politically, economically, socially also, we must really uplift them by giving them the required support. What is important is to ensure equitable distribution of the fruits of economic prosperity. In other words, the poor and the weaker sections should not be left behind the growth narrative of India. This is an important.
उपराष्ट्रपति ने कहा कि अगर महिला को मजबूत होना है तो उन्हें शिक्षित होना बेहद जरूरी है। साथ ही उन्होंने कहा कि महिलाओं की राजनीतिक भागीदारी ज्यादा से ज्यादा होनी चाहिए।
Educating a woman is equivalent to educating an entire family. An educated woman will not only be in a position to support the family economically, but will also ensure proper nutrition and education to children. Therefore, education is vital for women's economic, social, and political empowerment. The parliament really should have discussed that and come out with some solutions and tangible actions to correct it.
उपराष्ट्रपति ने कहा कि भारतीय संस्कृति में महिलाओं को सम्मान देने की परंपरा रही है और आज महिलाएं हर क्षेत्र में कामयाबी हासिल कर रही हैं। इस मौके पर उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने अलग अलग क्षेत्र में सराहनीय काम करने वाली महिलाओं को सम्मानित भी किया और उन्हें समाज के लिए मिसाल बताया। अनु दीवान, Rajya Sabha TV.
गिनी की यात्रा के बाद राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद अपनी दूसरे चरण की यात्रा के लिए स्वाजीलैंड और जाम्बिया के लिए रवाना हो गए हैं। भारत के किसी भी राष्ट्रपति की ये पहली स्वाजीलैंड यात्रा है। यहां होने वाले प्रतिनिधिमंडल स्तर की वार्ता में राष्ट्रपति का जोर आपसी सहयोग बढ़ाने पर होगा। इससे पहले रविवार को इक्वेटोरियल गिनी की संसद को संबोधित करते हुए राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कहा कि आतंकवाद पर नकेल के लिए वैश्विक स्तर पर व्यापक रणनीति तैयार करनी होगी। उन्होंने कहा कि आतंकवाद जैसी वैश्विक चुनौतियों का स्थायी हल निकाला जाना चाहिए। इससे पहले दोनों देशों के राष्ट्रपति ने आतंकवादी और उसके संगठन के नेटवर्क के खिलाफ कड़ा कदम उठाए जाने पर सहमति जताई। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने कल इक्वेटोरियल गिनी के राष्ट्रपति के साथ राजधानी मलाबो में प्रतिनिधिमंडल स्तर की वार्ता की। इस दौरान आपसी संबंधों की व्यापक समीक्षा की गई। बातचीत के दौरान भारत और गिनी ने अक्टूबर 2017 में नई दिल्ली में आयोजित पहली संयुक्त द्विपक्षीय बैठक में हुई सहमति के आधार पर आपसी संबंधों को बढ़ाने के उपायों पर चर्चा की। सूचना और तकनीकी के अलावा औषधीय पौधे और स्वास्थ्य समेत और दूसरे क्षेत्रों में भारत और गिनी के बीच समझौता पत्र पर हस्ताक्षर किए गए।
Of terrorism and its ancillaries such as drug trafficking and money laundering are a sad reality of our times. Terrorism is a global challenge, but it is being dealt with piecemeal. A comprehensive global strategy needs to be established. In this regard, we in India seek your support for early adoption of the Comprehensive Convention on International Terrorism at the United Nations.
Pakistan अब जमात उद दावा पर स्थायी बैन लगाने की तैयारी में है। आतंकी संगठनों को बढ़ावा देने और भगोड़े आतंकियों को शरण देने के आरोपों में घिरने के बाद पाकिस्तान सरकार बैन के लिए एक विधेयक लाने की तैयारी कर रही है। इस कानून के ज़रिए कई संदिग्ध संगठनों और लोगों पर बैन लगाया जाएगा जो गृह मंत्रालय की वॉच लिस्ट में है। बिल राष्ट्रपति की ओर से जारी किए गए उस अध्यादेश की जगह लेगा, जिसके तहत गृह मंत्रालय की वॉच लिस्ट में शामिल समूहों पर बैन की बात कही गई थी। पाकिस्तान में रविवार को करीब एक लाख से ज़्यादा पश्तूनों ने सरकार के खिलाफ रैली की। उनकी मांग फाटा में युद्ध अपराध मामले में अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से हस्तक्षेप की थी। पश्तूनों की मांगों में संघ प्रशासित कबायली इलाके कर, में कर्फ्यू खत्म करना, स्कूल, कॉलेज और अस्पतालों को खोलना भी शामिल है। प्रदर्शनकारियों के मुताबिक उनके समुदाय के मानवाधिकारों का पाकिस्तान उल्लंघन कर रहा है और उन्हें आज़ादी मिलनी चाहिए। रैली में लापता हुए लोगों के परिवारों ने भी हिस्सा लिया और लोगों के हाथों में लापता लोगों की तख्तियाँ भी थीं। वहीं सीरिया में विद्रोहियों के कब्जे वाले डोमा शहर में हुए रासायनिक हमले में 80 से ज़्यादा लोगों के मारे जाने की खबर है। इस मुद्दे पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद आज होने वाली बैठक में चर्चा की उम्मीद है। हालाँकि सीरिया सरकार ने इन आरोपों से इनकार किया है। इस बीच इस हमले को लेकर अमेरिका और रूस एक बार फिर आमने सामने आ गए हैं। अमेरिका ने हमले पर चिंता जताते हुए कहा है कि इसके लिए सीरिया की बशर अल असद सरकार ईरान और रूस को बड़ी कीमत चुकानी होगी। राष्ट्रपति ट्रंप ने अपने संबोधन में सीरिया की मदद के लिए रूस और ईरान की कड़ी आलोचना की है। ब्रिटेन ने भी इस घटना की फौरन जाँच कराए जाने की मांग की है। वहीं रूस ने अमेरिका को हस्तक्षेप से बचने की सलाह दी है। बात खेलों की। गोल्ड कोस्ट राष्ट्रमंडल खेल में भारतीय खिलाड़ियों का शानदार प्रदर्शन जारी है। निशानेबाज जीतू राय ने भारत को पुरुषों की 10 मीटर एयर पिस्टल प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक दिलाया। वहीं ओम मिथारवल तीसरे स्थान पर रहते हुए कांस्य पदक अपने नाम किया। महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल के फाइनल में मेहुली घोष और अपूर्वी चंदेला ने भारत को पदक दिलाया है। मेहुली ने शूट ऑफ़ के बाद दूसरा स्थान हासिल करके रजत पदक जीता। वहीं अपूर्वी चंदेला ने तीसरा स्थान हासिल करते हुए कांस्य पदक हासिल किया।
इससे पहले वेटलिफ्टर प्रदीप सिंह ने पुरुषों के 105 किलोग्राम वर्ग में रजत पदक जीता।
In his third attempt at snatch, started with 148 unsuccessful.
उन्होंने क्लीन एंड जर्क में 200 किलो उठाकर कुल तीन सौ बावन का स्कोर बनाया।
Then he rectified that with 148 in his second attempt, and this was for 152 kgs and to get into provisional silver medal position after.
भारत अभी तक आठ स्वर्ण समेत सत्रह पदकों के साथ तालिका में तीसरे स्थान पर पहुँच गया है। बॉक्सिंग में भारत की स्टार महिला बॉक्सर एमसी मेरी कॉम ने इक्कीसवें कॉमनवेल्थ गेम्स के सेमीफाइनल में जगह पक्की कर ली है। चौथे दिन रविवार को ऑक्सफोर्ड स्टूडियोज में आयोजित इस मुकाबले में मेरी कॉम ने महिलाओं के 45 से 48 किलोग्राम कैटेगरी के क्वार्टर फाइनल में स्कॉटलैंड की बॉक्सर मेगन गार्डन को पाँच शून्य से करारी मात दी। इसी के साथ उन्होंने मेडल पक्का कर लिया है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खिलाड़ियों को उनकी कामयाबी पर बधाई दी है। राष्ट्रपति ने ट्वीट किया है कि देश को उनकी उपलब्धि पर गर्व है। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने टेबल टेनिस टीम और दूसरे खिलाड़ियों की जीत पर बधाई दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय एथलीटों के शानदार प्रदर्शन पर शुभकामनाएँ दी हैं। और आइए अब एक नजर डालते हैं इस वक्त टैली क्या कह रही है। 21वें राष्ट्रमंडल खेलों में ऑस्ट्रेलिया फिलहाल 33 स्वर्ण, 28 रजत और 28 कांस्य पदकों के साथ तालिका में पहले स्थान पर बना हुआ है। वहीं इंग्लैंड 21 स्वर्ण, 22 रजत और 14 कांस्य पदक के साथ दूसरे स्थान पर है। इसके अलावा भारत 8 स्वर्ण, 4 रजत और 5 कांस्य पदक लेकर तीसरे स्थान पर पहुँच गया है। वहीं कनाडा 7 स्वर्ण पदक, 16 रजत और 10 कांस्य पदकों के साथ चौथे स्थान पर है। और इसी के साथ फिलहाल खबर दोपहर में इतना ही। आप बने रहिए Rajya Sabha TV के साथ। नमस्कार।